UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विश्वजीत। हम चर्चा करेंगे वूली मैमथ पर हुए शोध के बारे में। वूली मैमथ विशालकाय दांतों वाले विशाल जानवर थे जो लाखों साल पहले पृथ्वी पर मौजूद थे। रूसी शोधकर्ताओं ने इन विशाल वूली मैमथ को नष्ट करने वाले विषाणुओं पर शोध शुरू किया है, जिसके तहत इन विषाणुओं को पहले जिंदा किया जाएगा। शोधकर्ताओं के अनुसार पूर्वोत्तर साइबेरिया वुली मैमथ और अन्य विलुप्त प्रजातियों तथा निष्क्रिय प्राचीन विषाणुओं के अवशेषों का घर है। यह शोध रूस के State Research Centre of Virology and Biotechnology द्वारा किया जा रहा है। इसका मुख्य उद्देश्य सेलुलर सामग्री को निकालकर उस पर प्रयोगशाला में शोध करना है। इस सेलुलर सामग्री में वायरस मौजूद होते हैं जिन्होंने ऐसे विशालकाय जानवरों को नष्ट कर दिया था। इस शोध से चिंता की बात यह है कि आज के मनुष्य का शरीर इस प्रागैतिहासिक पेलियो वायरस के लिए अजनबी है और यह कोरोना वायरस महामारी से भी अधिक घातक हो सकता है। यह मानव के लिए बहुत घातक हो सकता है क्योंकि इन विषाणुओं ने हाथियों के आकार के विशालकाय जानवर को नष्ट कर दिया था। दुनिया के कई वैज्ञानिकों ने भी इस शोध की आलोचना की है। फ्रांस के प्रोफेसर ने इस रूसी शोध को भयानक कहा है। इनका कहना है कि हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली ने शायद कभी ऐसे वायरस का सामना नहीं किया है। यह प्राचीन वायरस आज भी घातक हो सकते हैं। लेकिन सच्चाई यह है कि इस शोध के बिना भी यह विषाणु बाहर आ सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग के कारण आर्कटिक के परमाफ्रॉस्ट पिघलेंगे तो जमे हुए पानी के नीचे से जल्द ही या बाद में इस तरह के और भी घातक वायरस निकल सकते हैं। वैज्ञानिकों ने घातक बीमारियों की चेतावनी पहले ही दी है, इसलिए यह शोध भविष्य के लिए लाभदायक भी सिद्ध हो सकता है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।